मान लीजिए हमारे पास एक गेंद है जिसे हम 10 मीटर की ऊंचाई से गिराते हैं। प्रत्येक बार उछलने पर यह अपनी पिछली उछाल के आधा ऊपर की तरफ़ जाती है। तो उदाहरण के तौर पर अगर हम इसे 10 मीटर से गिराते हैं तो अगली बार इसकी अधिकतम ऊंचाई पीक हाइट 5 मीटर होगी। चलिए इसे नारंगी रंग से लिख लेते हैं। तो अगली उछाल में गेंद 5 मीटर तक जाती है। तो यहाँ ये दूरी 5 मीटर होगी और फिर से गेंद की अगली उछाल इसके आधा होगी। तो अब ये 2.5 मीटर तक जाएगी और इस तरह से ये आगे भी जारी रहेगी। तो ये यहाँ 2.5 मीटर तक जाएगी और हम इस वीडियो में ये पता करना चाहते हैं कि गेंद द्वारा तय की गई ऊर्ध्वाधर दूरी यानी vertical डिस्टेंस कुल कितनी होगी। चलिए इसके बारे में थोड़ा सोचते हैं। तो पहले ये नीचे की ओर 10 मीटर तक जाएगी, इसलिए ये 10 मीटर की दूरी तय करेगी और फिर ये 10 मीटर के आधी दूरी दो बार तय करेगी, यानी कि पहले ये ऊपर की ओर 5 मीटर जाएगी जो 10 मीटर का आधा होगा और फिर ये नीचे की ओर भी 10 मीटर के आधी दूरी तय करेगी। चलिए हम इसे इस तरह से लिख लेते हैं। तो इनमें से प्रत्येक 10 मीटर वास्तव में हमें यहाँ मात्रक यूनिट लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ से मात्रक हटा देते हैं और इसे स्पष्ट रूप से लिख लेते हैं। तो पहले उछाल में ये 10 मीटर तक नीचे जाएगी, फिर अगले उछाल में ये ऊपर की ओर 10 गुणा एक बटा दो तक जाएगी और फिर ये नीचे की ओर 10 गुणा एक बटा दो तक जाएगी। ध्यान दीजिए, हमें यहाँ केवल ऊर्ध्वाधर दूरी पर ध्यान देना है और यहाँ दिशा से कोई मतलब नहीं है। तो ये 10 गुणा एक बटा दो मीटर मतलब 5 मीटर ऊपर जाएगी और फिर ये 5 मीटर नीचे जाएगी। तो ये 10 मीटर ऊर्ध्वाधर दूरी तय करेगी, या 5 मीटर ऊपर की ओर और 5 मीटर नीचे की ओर। तो अब हम इस उछाल के बारे में क्या कह सकते हैं? यहाँ पर ये इस दूरी के आधी दूरी जाएगी, तो ये 10 गुणा एक बटा दो का वर्ग ऊपर की ओर जाएगी और फिर 10 गुणा एक बटा दो का वर्ग नीचे की ओर जाएगी। अब हम यहाँ एक पैटर्न देख सकते हैं। अब ये एक गुणोत्तर श्रेणी या यूँ कहिए कि एक अपरिमित गुणोत्तर श्रेणी की तरह लग रही है। ये इसी तरह से आगे बढ़ती जाएगी। तो चलिए अब इसे थोड़ा और स्पष्ट रूप से लिखते हैं ताकि ये एक परंपरागत गुणोत्तर श्रेणी यानी ट्रेडिशनल ज्योमेट्रिक सीरीज़ की तरह लगे। अब इसे सरल करना है तो हम इसे पुनः इस तरह लिख सकते हैं। 10 जमा 20 गुणा एक बटा दो की घात एक जमा ये 10 गुणा एक बटा दो का वर्ग जमा 10 गुणा एक बटा दो का वर्ग यानी 20 गुणा एक बटा दो का वर्ग, और ये इसी तरह से आगे जाएगा। तो ये थोड़ा और स्पष्ट होता अगर यहाँ ये 20 होता, लेकिन हम ऐसा कर सकते हैं। हम इस 10 को ऋणात्मक 10 जमा 20 भी लिख सकते हैं और फिर हमारे पास जमा ये सभी संख्याएँ हैं। चलिए हम इसे कॉपी और पेस्ट कर लेते हैं।
तो ये जमा ये सभी संख्याएँ हैं और यहाँ इस संख्या मतलब इस 20 को 20 गुणा एक बटा दो की घात शून्य लिख सकते हैं और यहाँ जमा ये सभी संख्याएँ हैं। तो अब ये स्पष्ट रूप से एक अपरिमित गुणोत्तर श्रेणी है। अब इस पूरे योग को यहाँ ऊपर लिख लेते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि हमारा चित्र छुप जाए। तो हम यहाँ ऋणात्मक 10 लिख लेते हैं, जो ये वाला ऋणात्मक 10 है, जमा 20 गुणा सार्वनुपात कॉमन रेशियो एक बटा दो की घात के का योग है और के का मान शून्य से अनंत तक है। चलिए देखते हैं कि अब इससे हमें क्या मिलेगा। हम पहले ही अपरिमित गुणोत्तर श्रेणी के योग को व्युत्पन्न यानी डिराइव कर चुके हैं, जो a गुणा r की घात k का योग है और k का मान शून्य से अनंत तक है और यहाँ बराबर a बटा एक घटा r है। अब हम इसे यहाँ प्रयोग करते हैं। यहाँ ये बराबर 20 बटा एक घटा एक बटा दो है, जो 20 बटा एक बटा दो के बराबर है। तो ये 20 गुणा दो बराबर 40 है। इसलिए गेंद के द्वारा तय की गई कुल ऊर्ध्वाधर दूरी ऋणात्मक 10 जमा 40 यानी 30 मीटर के बराबर है। तो हम कह सकते हैं कि हमारी गेंद के द्वारा तय की गई कुल ऊर्ध्वाधर दूरी 30 मीटर है।